जय हिंद दोस्तों, आज़ादी की कोई कीमत नहीं होती। यह इंसान के लिए सांस की तरह है जिसे किसी कीमत पर खोया नहीं जा सकता। देश के समस्त वासियों को चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की The Exam Toppers परिवार की ओर से ढेर सारी शुभकामनाएँ। भारत में हर साल 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है, लेकिन इसके पीछे का क्या कारण है या क्या हम सभी जानते हैं? तो आइए इस वीडियो में हम विस्तृत रूप से जानते हैं। इस दिन ब्रिटिश शासन से भारत को आज़ादी मिली थी। 15 अगस्त के दिन को संपूर्ण भारत में राष्ट्रीय और राजपत्रित अवकाश के रूप में घोषित किया गया है। परंतु क्या आप जानते हैं कि भारत में आखिर 15 अगस्त को ही क्यों स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है, किसी अन्य तारीख को क्यों नहीं मनाया जाता है? भारत में स्वतंत्रता संग्राम का इतिहास सबसे पहले हमें जानना होगा। यूरोपीय व्यापारियों ने 17वीं सदी से ही भारतीय उपमहाद्वीप में पैर जमाना प्रारंभ कर दिए थे। अपनी सैन्य शक्ति में बढ़ोतरी करते हुए ईस्ट इंडिया कंपनी ने 18वीं सदी के अंत तक स्थानीय राज्यों को अपने वशीभूत करके अपने आप को स्थापित कर लिया था। वर्ष अठारह सौ सत्तावन के प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के बाद भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के अनुसार भारत पर सीधा आधिपत्य ब्रिटेनी ताज या ब्रिटिश क्राउन अर्थात ब्रिटेन की राजशाही का हो गया। दशकों बाद नागरिक समाज ने धीरे-धीरे अपना विकास किया और इसके परिणाम स्वरूप वर्ष अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अर्थात इंडियन नेशनल कांग्रेस का स्थापना हुआ। प्रथम विश्व युद्ध के बाद का समय ब्रिटेनी सुधारों के काल के रूप में जाना जाता है, जिसमें मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार महत्वपूर्ण माना गया है, लेकिन इसे भी रोलेट एक्ट की तरह दबाने वाले अधिनियम के रूप में देखा जाता है, जिसके कारण स्वरूप भारतीय समाज सुधारकों द्वारा स्वशासन का आह्वान किया गया। इसके परिणाम स्वरूप महात्मा गांधी के नेतृत्व में असहयोग और सविनय अवज्ञा आंदोलनों तथा राष्ट्रव्यापी अहिंसक आंदोलनों की शुरुआत हो गई। देखा जाए तो वर्ष अठारह सौ सत्तावन में ही अंग्रेजों के खिलाफ भारत में स्वतंत्रता क्रांति की शुरुआत हो चुकी थी। इस विद्रोह को सिपाहियों का विद्रोह, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह इत्यादि कई अन्य नामों से जाना गया। इस विद्रोह के द्वारा अर्थात अठारह सौ अट्ठावन का अधिनियम भारत सरकार भारत को नियंत्रण मुक्त कराने का एहसास ब्रिटिश राज को भारतीय स्वतंत्रता सेनानियों ने दिला दिया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस लाहौर में हुआ था। यह क्वेश्चन हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर भारत ने पूर्ण स्वराज की घोषणा की थी। 1930 से उन्नीस सौ सैंतालीस के बीच कई आंदोलन हुए, जिनमें से एक है सविनय अवज्ञा आंदोलन, जिसे गांधी जी के द्वारा वर्ष 1930 में प्रारंभ किया गया था, जिसका अर्थ है बिना किसी हिंसा के किसी भी सरकारी आदेश की अवहेलना करना।
साथ ही आपको बता दें कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 1947 में ब्रिटिश सरकार आश्वस्त हो चुकी थी कि वे अब लंबे समय तक भारत को अपनी शक्ति नहीं दिखा सकेगी। भारत के स्वतंत्रता सेनानी लगातार अंग्रेजों को भारत छोड़ने पर विवश कर रहे थे और स्वतंत्रता की लड़ाई को डटकर लड़ रहे थे। इसलिए भारत को मुक्त करने का फैसला आखिरकार अंग्रेजों ने ले ही लिया था। भारत की संविधान सभा ने नई दिल्ली में संविधान सभा में 14 अगस्त को 11 बजे अपने पांचवें सत्र की बैठक की। सत्र की अध्यक्षता राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद के द्वारा की गई। इस सत्र में जवाहरलाल नेहरू ने भारत की आज़ादी की घोषणा करते हुए ट्रस्ट विद डेस्टिनी नामक भाषण दिया था। तो हमें याद रखना है यहाँ पर ट्रस्ट विद डेस्टिनी नामक जो भाषण है यह किसके द्वारा दिया गया था, तो यह भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया गया था। इस सभा के सदस्यों ने औपचारिक रूप से देश की सेवा करने की शपथ ली। महिलाओं के एक समूह ने भारत की महिलाओं का प्रतिनिधित्व किया व औपचारिक रूप से विधानसभा को राष्ट्रीय ध्वज भेंट किया। आधिकारिक समारोह नई दिल्ली में हुए, जिसके बाद भारत एक स्वतंत्र देश बन गया। नेहरू ने प्रथम प्रधानमंत्री के रूप में पद ग्रहण किया और वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन ने पहले गवर्नर जनरल के रूप में अपना पदभार संभाला। 15 अगस्त 1947 को सुबह 11 बजे संगठक सभा ने भारत की स्वतंत्रता का समारोह आरंभ किया, जिसमें अधिकारों का हस्तांतरण किया गया। जैसे ही मध्य रात्रि की घड़ी आई, भारत ने अपनी स्वतंत्रता को हासिल कर एक स्वतंत्र राष्ट्र का दर्जा हासिल किया। अब हम बात करते हैं कि 15 अगस्त को ही क्यों चुना गया है स्वतंत्रता दिवस के लिए। दरअसल भारत के तत्कालीन वायसराय लॉर्ड लुइस माउंटबेटन को ब्रिटिश संसद ने 30 जून 1948 तक भारत में सत्ता हस्तांतरण का दायित्व सौंपा था। सी राजगोपालाचारी के अनुसार अगर माउंटबेटन ने 30 जून 1948 का इंतजार किया होता तो उनके पास हस्तांतरित करने के लिए कोई सत्ता नहीं बचती। इसलिए लॉर्ड माउंटबेटन ने अगस्त 1947 में ही अपने इस दायित्व को पूर्ण कर दिया था। ब्रिटिश हाउस ऑफ कॉमन्स, जो कि ब्रिटेन की संसद है, इसमें माउंटबेटन की भेजी गई सूचनाओं के आधार पर इंडियन इंडिपेंडेंस बिल 4 जुलाई 1947 को पेश किया गया था। इस विधेयक को ब्रिटिश संसद ने तुरंत पारित कर दिया और इसके अनुसार 15 अगस्त 1947 में भारत में ब्रिटिश राज समाप्त होना तय हुआ। हालांकि भारत की आज़ादी के बाद हिंदू मुस्लिम दंगों के कारण भारत और पाकिस्तान दो अलग-अलग स्वतंत्र उपनिवेश या दो अलग-अलग राष्ट्र बनकर उभरे, जिन्होंने ब्रिटिश कॉमनवेल्थ की तरह रहना स्वीकार किया। मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के प्रथम गवर्नर जनरल बने, जबकि पंडित जवाहरलाल नेहरू आज़ाद भारत के पहले प्रधानमंत्री बने। दिल्ली देश की राजधानी बनी और इस दिन दिल्ली में ही समारोह आयोजित किया गया, जहां नेता, स्वतंत्रता सेनानी इत्यादियों ने बढ़ चढ़कर भाग लिया और आज़ादी के जश्न को मनाया। अब क्या आप जानते हैं कि जब भारत आज़ाद हुआ था तब भारत की 500 से ज़्यादा रियासतों का भविष्य भी नए देशों के ऊपर छोड़ दिया गया था। इन रियासतों को भारत और पाकिस्तान में से किसी एक को चुनना तय हुआ। कई रियासतें 15 अगस्त उन्नीस से पहले भारत या पाकिस्तान का हिस्सा बन गई थी और कई आज़ादी के बाद भी किसी भी देश में शामिल नहीं हुई। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, 15 अगस्त 1947 को हिंदुस्तान टाइम्स पेपर में भारत की स्वतंत्रता की घोषणा की गई थी, तो वह अखबार का प्रारूप कैसा था और किस तरीके से दर्शाया गया था। अब हम बात करते हैं भारत में स्वतंत्रता दिवस का क्या महत्व है और इसका क्या प्रतीक है। दरअसल इस दिन भारत में पतंगें उड़ाई जाती हैं और ये खेल स्वतंत्रता का प्रतीक है। और दूसरा प्रतीक स्वतंत्रता दिवस का दिल्ली का लाल किला है, जो कि गुलामी की दास्ता से मुक्त हो गया था, जहां पर हर साल इसी दिन देश के प्रधानमंत्री के द्वारा तिरंगा फहराया जाता है। 15 अगस्त को भारत को ब्रिटिश शासन से आज़ादी प्राप्त हुई थी, जिसकी याद में स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। और प्रत्येक वर्ष देश ही नहीं बल्कि पूरे विश्व में समस्त भारतीय पूरे उत्साह के साथ इस दिन को मनाते हैं। ऐसा कहना गलत नहीं होगा कि भारत के गणराज्य ने 15 अगस्त 1947 को अंग्रेजों के शासन से अपनी स्वतंत्रता को प्राप्त किया था। तब से 15 अगस्त को ब्रिटिश सरकार से आज़ादी मिलने के उपलक्ष्य में भारत में स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है और भारत के लिए 15 अगस्त अपने पुनर्जन्म का एक महत्वपूर्ण दिन है और यह एक नई शुरुआत है। तो यह थी पूरी चर्चा कि भारत में 15 अगस्त का ही दिन क्यों चुना गया था स्वतंत्रता दिवस मनाने के लिए। अंत में आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching. जय हिंद, Vandematram, भारत माता की जय।